तो आइए, इस दिवाली पर मैदे से बनी हुई मठरी तैयार नहीं करेंगे। हम तैयार करेंगे गेहूँ के आटे से बनी हुई ये मठरी, जो कि इतनी हद तक क्रिस्पी है। उसी के साथ इस्तेमाल करेंगे ये मूंग दाल, जो कि प्रोटीन से बिल्कुल भरपूर है। तो यहाँ पर मैंने करीब एक कप जितनी मूंग दाल ले ली थी और उसे तीन चार घंटे के लिए भिगोकर उसे पीस लिया था। उसी के साथ करीब हाफ कप जितनी सूजी और एक कप जितना गेहूँ का आटा ले लिया था। कुछ मसाले ले लिए थे, जिसमें हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा चिली फ्लेक्स, थोड़ा सा अजवाइन, थोड़ा सा जीरा, कलौंजी और इसे स्वाद देने के लिए हींग और डाल ली थी। थोड़ा सा नमक और डाला था और मोइन के जैसे इस्तेमाल करने के लिए मैंने यहाँ पर घी का इस्तेमाल किया था। आप चाहो तो ऑयल भी यूज़ कर सकते हो। उसी के साथ एक स्लरी सी तैयार कर ली थी और वो स्लरी के लिए यहाँ पर फिर से एक चम्मच जितना घी इस्तेमाल किया था और साथ ही साथ एक चम्मच जितना गेहूँ का आटा, क्योंकि यहाँ पर मैदे का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करेंगे। अच्छा, जो आटा हमने गूँथा था उसे रखे हुए करीब पंद्रह बीस मिनट हो गई थी, तो उसे इस तरह से कट कर लिया था। अब इतने से आटे से करीब बीस एक बॉल तैयार किए थे, यानी कि मठरी के लिए मैंने करीब बीस एक रोटियां बेली थी और एक रोटी से आराम से दस से बारह मठरी निकल आई थी। तो अब आप सोच लीजिए इतने से आटे से कितनी सारी मठरियाँ बनी होगी। तो सबसे पहले तो रेगुलरली जिस तरह से रोटी बेलते हैं बिल्कुल वैसे ही बेल लेना है। उसके बाद जो वो हमने स्लरी तैयार की थी ना गेहूं की और उसी के साथ घी वाली, उसे लगा लिया था। हल्का हल्का सा ही लगाना है, ब्रश से लगाया था। साथ ही साथ उसे कुछ इस तरह से फोल्ड कर लिया था। अब फोल्ड करने के बाद इसे हल्का हल्का सा थोड़ा टाइट कर लीजिएगा, ताकि जो हम मठरी बेले तो ये जो मठरी है वो खुल ना जाए। तो यहाँ पर इसके हिस्से भी कर लिए थे और हिस्से करने के बाद इसे हल्का हल्का सा प्रेस कर लिया था। पहले इसे हल्का सा प्रेस कर लीजिएगा ताकि ये जो है वो बंध जाएगी अंदर से। उसी के साथ इसे बेल लेना है। तो बेलने के लिए ज़्यादा कोई प्रेस करने की ज़रूरत नहीं है और ज़्यादा हमें बेलन घुमाना भी नहीं है। बस हार्डली मैंने इसके ऊपर दो बार बेलन घुमाया था और इस तरह से मैंने सारी मठरियाँ तैयार कर ली थी। तो आइए अब इस मठरियों को हम अच्छे से तल लेते हैं। तो यहाँ पर डीप फ्राई करने के लिए मैंने ऑयल ले लिया था और एक बार में करीब दस से बारह मठरियाँ डाल ली थी। तो इसे हल्का सा धीमी आंच पर पहले तलना है और उसी के साथ हमें इसे उलटते पुलटते रहना है। तो यहाँ उलटते पुलटते मेरी सारी मठरियाँ जो है वो अच्छे से डीप फ्राई हो गई थी। ऐसे गुलाबी सा रंग आ जाए ना तो समझ जाइए मठरियाँ तैयार हो गई है। अच्छा, आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, ताकि मैं आपके साथ अपनी और भी रेसिपी शेयर कर सकूँ। और इस त्यौहार के दिनों में इसे एक बार ज़रूर से बनाइएगा।